नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने एजुकेशन चैनल edutuber dev पर। तो दोस्तों, नाराज तृतीय श्रेणी शिक्षकों ने शुरू किया सत्याग्रह। जी हाँ, कुछ दिन पहले मैंने आपको अपडेट दी थी कि जो स्थानांतरण नीति है वो नहीं बनाई जा रही टाइम पर और न ही थर्ड ग्रेड के ट्रांसफ़र शुरू किए गए हैं। इस दौरान आचार संहिता भी कुछ जिलों में कुछ जगहों पर लग गई है, उपचुनाव हैं और अब इसी के मद्देनज़र जो है अब सीधा एक ही रास्ता है जो कि लोकतंत्र का मैं समझता हूँ एक तरीके से अपनी बात मनवाने का अंतिम पड़ाव होता है, तो वो होता है दोस्तों आंदोलन करना, भूख हड़ताल करना या फिर जो है सरकार के विरुद्ध विरोध प्रदर्शन करना। तो दोस्तों वही किया जा रहा है। प्रदेश में बहुचर्चित तृतीय श्रेणी अध्यापकों के तबादलों की मांग को लेकर लंबे समय से आंदोलनरत Rajasthan एकीकृत शिक्षक महासंघ के बैनर तले बुधवार को शहीद स्मारक पर तृतीय श्रेणी अध्यापकों ने सत्याग्रह शुरू किया। महासंघ प्रदेश अध्यक्ष हरपाल दादरवाल और महामंत्री जगमोहन मीणा ने बताया कि तृतीय श्रेणी शिक्षकों से तबादलों के लिए सरकार ने आवेदन लिए, जिसमें तकरीबन पचासी हज़ार शिक्षकों ने तबादलों के लिए आवेदन किया। सरकार ने आवेदन लेने के बाद भी तबादले नहीं किए, इससे शिक्षकों में आक्रोश है। प्रदेश उपाध्यक्ष अजीत चौधरी ने बताया कि जब तक तबादलों को लेकर सरकार की ओर से शिक्षकों के पक्ष में सकारात्मक परिणाम नहीं आएगा तब तक हम ये सत्याग्रह जो है वो जारी रखेंगे। सत्याग्रह में ये सारे जो है अपने शिक्षक इसमें मौजूद रहे। अब देखिए कुछ और भी अपडेट है। पंचायत चुनाव के चलते शिक्षा विभाग में तबादले तो हो रहे हैं, लेकिन उनकी क्रियान्विति नहीं हो रही है। इसके कारण जिले के तकरीबन नब्बे प्रिंसिपल तबादला अलवर होने के बाद भी कार्यभार ग्रहण नहीं कर पा रहे हैं। इसी प्रकार अन्य शिक्षकों के भी यही हाल है। पंचायती राज चुनाव के चलते अलवर जिले में आचार संहिता लग चुकी है और इसके कारण यहाँ तबादला आदेश प्रभावी नहीं होंगे। यह आदेश इकतीस अक्टूबर के बाद क्रियान्वित हो सकेंगे। अलवर जिले में नब्बे स्कूल प्रिंसिपल जोड़ तोड़ कर तबादले तो करा दिए गए हैं, लेकिन अभी वो पुराने स्कूल में हैं जिन्हें कार्य मुक्त नहीं किया जा सकता। इसी प्रकार सेकंड ग्रेड के तकरीबन डेढ़ सौ शिक्षक ऐसे हैं जिनको अलवर जिले के स्कूल में कार्यभार आचार संहिता के हटने के बाद ही ग्रहण करना होगा। तो फिलहाल तो वो जहाँ से हैं वहाँ का पद छोड़ नहीं सकते, क्योंकि जब तक नया पद JOIN नहीं हो जाता वहाँ ट्रांसफ़र एक्सेप्ट नहीं हो जाता। तो ये भी एक बात है। और इसमें पिछले वीडियो मैंने आपको बताया था कि बैक डेट से भी ट्रांसफ़र हो रहे हैं। अब ये सारी चीज़ें क्या है और कैसे थर्ड ग्रेड को ही एक थोड़ा सा अलग ही नज़र से देख रहे हैं शिक्षा मंत्री जी और अपने शिक्षा विभाग निदेशालय, तो उसके बारे में भी बात की है उस वीडियो में। वो वीडियो आप ज़रूर देखिएगा, आई बटन में मैं उसका लिंक भी दे दूंगा ऊपर, तो उसको आप ज़रूर देख लीजिएगा कि कैसे second grade, first grade, H M यानी कि हेड मास्टर, प्रिंसिपल वगैरह इन सब के ट्रांसफ़र हो रहे हैं। इवन जो हायर एजुकेशन है, कॉलेज लेक्चरशिप, उनके भी ट्रांसफ़र हो रहे हैं, वो भी बैक डेट से, मतलब कि अब तो ट्रांसफ़र रुक गए लेकिन बैक डेट से जो है अब उनके ट्रांसफ़र हो रहे हैं। तो उसमें तिथि पीछे वाली है लेकिन ट्रांसफ़र अब प्रभावी हो रहे हैं, तो ऐसी भी स्थिति है। लेकिन थर्ड ग्रेड के लिए पता नहीं इनकी अलग नीतियाँ क्यों हो जाती है। और अब देखिए दोस्तों, जो भी नेक्स्ट अपडेट आएगी तो मैं आप तक पहुंचा दूंगा वीडियोज़ और कम्युनिटी पोस्ट के माध्यम से। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, नमस्कार।